दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 14 फरवरी की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। आज का हमारा रिवीजन क्वेश्चन है, हाल ही में चेन्नई सुपर किंग्स ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को, और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना को किसने लॉन्च किया? इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा, अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। पहले क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा नरेंद्र मोदी जी ने, यानी कि B is the right answer. दूसरा क्वेश्चन है, शिक्षा मंत्रालय ने देश में फुटबॉल खेल को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया? दोस्तों, दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, फीफा, यानी कि B is the right answer. तीसरा क्वेश्चन है, भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ दिवंगत जनरल बिपिन रावत की प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया गया? तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों देहरादून में, यानी कि D is the right answer. Question number four है, हाल ही में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री अलेक्जेंडर स्टब ने वहां के राष्ट्रपति का चुनाव जीता? क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर रहेगा फिनलैंड के, यानी कि C is the right answer. Question number five है, हाल ही में किस कंपनी ने जलवायु कार्यों और पर्यावरणीय प्रदर्शन के लिए शीर्ष स्थान हासिल किया? पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अडानी पोर्ट्स ने, यानी कि D is the right answer. प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF ले सकते हैं। मात्र एक सौ सत्तर रुपये की PDF है, जिसमें आपको सारे सब्जेक्ट मिलेंगे पूरी लाइफ टाइम के लिए। आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह मिलेगा। लिंक पर क्लिक करना है, पेमेंट करना है, PDF आपको मिल जाएगी। छठा क्वेश्चन है, हाल ही में पेटीएम ई कॉमर्स का नाम बदलकर क्या रखा गया? <clears throat> तो राइट आंसर रहेगा पाई प्लेटफॉर्म, यानी कि ए राइट आंसर रहने वाला है दोस्तों। सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार ने महिलाओं को किस क्षेत्र में सशक्त बनाने के लिए स्वाति पोर्टल लॉन्च किया है? तो राइट आंसर रहेगा विज्ञान, प्रौद्योगिकी, इंजीनियरिंग, गणित और चिकित्सा। तो सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए रहेगा, ये आपको याद रखना है। आठवां क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व रेडियो दिवस कब मनाया गया? क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर रहेगा दोस्तों तेरह फरवरी को, यानी कि B is the right answer. Question number nine है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? न्यायाधीश नवाफ सलाम को, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। दसवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने मौत की सजा पाए आठ पूर्व भारतीय नौसैनिकों को रिहा किया है? सेशन आपको अच्छा लगे दोस्तों प्लीज़ लाइक भी जरूर करिएगा और अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में शेयर करना। ये वीडियो सुबह साढ़े छः बजे only top study YouTube channel पर आती है। आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं इस वीडियो को जरूर देख लिया करें, ये हर एक एग्जाम के लिए है। दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कतर से दोस्तों, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। ग्यारहवा क्वेश्चन है, हाल ही में किसे के पी पी ना, नाबियार पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा एस सोमनाथ जी को, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, हाल ही में किस राज्य ने देश में पहली बार सेमीकंडक्टर नीति लागू की है? <clears throat> तो बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा उत्तर प्रदेश में, यानी कि C is the right answer. Question number thirteen है, हाल ही में कौन दक्षिणी रेलवे की पहली ट्रांस वुमेन टीटी नियुक्त हुई है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा सिंधु गणपति, यानी कि right answer is B. Question number fourteen है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने एम बी पी वाई में पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी की है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर रहेगा उड़ीसा में, यानी कि C is the right answer. पंद्रहवा क्वेश्चन है, हाल ही में सिक्सटी सेवनवीं अखिल भारतीय पुलिस ड्यूटी मीट कहाँ आयोजित की जा रही है?
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का राइट आंसर रहेगा लखनऊ, यानी कि B is the right answer. सोलहवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की कैबिनेट ने जादुई उपचार पर प्रतिबंध लगाने वाले विधेयक को मंजूरी दी है? सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा असम राज्य में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। सत्रहवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस आईआईटी ने उन्नत स्वास्थ्य देखभाल के लिए स्वास्थ्य परियोजना का उद्घाटन किया है? सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आईआईटी गुवाहाटी में, यानी कि B is the right answer. अठारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में सुतूर यात्रा महोत्सव 2024 कहाँ शुरू हुआ है? अठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कर्नाटक में, यानी कि C is the right answer. उन्नीसवां क्वेश्चन है, पिचहत्तरवें सतरंजा मेमोरियल बॉक्सिंग टूर्नामेंट में अमित पंघाल ने कितने किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता? उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा इक्यावन किलोग्राम भार वर्ग में, यानी कि राइट आंसर ए हो जाएगा दोस्तों। बीसवां क्वेश्चन है, ICC under 19 men's cricket world cup 2024 का उपविजेता कौन सा देश रहा? बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों अपना भारत, यानी कि B is the right answer. देखिए 20 में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अब ये है आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन, साहित्यकार उषा किरण खान का निधन हो गया, यह किस भाषा की साहित्यकार थी? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। जो इसका सही उत्तर रहेगा दोस्तों वो मैं आपको कल की वीडियो में बताऊंगा। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, भारत का सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर कौन सा है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताइए, पाँच सेकंड का समय मिलता है। भारत का सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर दोस्तों कौन सा है? तो राइट आंसर है मुंबई, यानी कि B is the right answer. कल का होमवर्क का क्वेश्चन था, किस राज्य सरकार ने घर घर राशन योजना शुरू की है? तो राइट आंसर इज पंजाब, यानी कि बी सही आंसर हो जाएगा।
देखिए, अगर आप लोग कोई भी फ्री PDF Download करना चाहते हैं, क्योंकि हमारी कितनी PDF फ्री में अवेलेबल है, तो Only Top Study App को Download करिए, 5 स्टार की रेटिंग करिएगा, उसके बाद में आपको यहाँ से PDF मिल जाएगी। और जो हमारी मास्टर PDF है दोस्तों, जिसमें सारे सब्जेक्ट को बेहतरीन ढंग से कवर किया गया है, ये मिलेगी हमारी वेबसाइट पर, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह मिल जाएगा। आपको सिंपली करना कुछ नहीं है, जो लिंक दिया गया है उस पर क्लिक करना है, वन सेवेंटी रुपीज़ का पेमेंट करना है और पेमेंट का स्क्रीनशॉट हमें व्हाट्सअप पे भेज देना अगर व्हाट्सअप पर PDF लेनी है, अदरवाइज़ आपको PDF डायरेक्टली मिल जाएगी। ठीक है, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।